नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में bpsc पास शिक्षकों की नियुक्ति के साथ ही उनके लिए नए नए आदेश जारी किए जाने लगे हैं। अब उन्हें शपथ पत्र देना होगा। शपथ पत्र ये कि 15 किलोमीटर की यानी शिक्षकों को ये शपथ ओथ या शपथ पत्र देना होगा कि स्कूल से 15 किलोमीटर की परिधि में आपको रहना है, नहीं तो फरवरी माह का वेतन नहीं मिलेगा। और ये आदेश किसी और ने नहीं बल्कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak ने जारी कर दिया है। K K Pathak ने जब से शिक्षा विभाग की कमान संभाली है, आए दिन नए नए आदेश जारी करने लगे हैं। आदेश में ऐसे ऐसे आदेश दे देते हैं जिसके बाद शिक्षा विभाग में हड/कंप सा मच जाता है। अब नए आदेश K K Pathak के अनुसार ये जारी किया गया है कि जितने भी नवनियुक्त शिक्षक हैं उन्हें अपने स्कूल से 15 किलोमीटर के भीतर ही रहना होगा और इसके लिए उन्हें बकायदा एक पत्र जारी करना होगा, एक शपथ पत्र जारी करना होगा, नहीं तो उन्हें फरवरी माह की का वेतन जो है वो नहीं मिलेगा। और साथ ही साथ इसे लेकर के डीओ को पत्र भेज दिया गया है। अब डीओ को इस आदेश को जारी करने और इस आदेश को सुनिश्चित करने का कहा गया है। पटना में bpsc पास शिक्षकों की नियुक्ति के साथ ही शिक्षा विभाग के एसीएस K K Pathak ने सभी नए टीचरों को यह आदेश दिया था कि वह ये सुनिश्चित करे कि उनका आवास उनके स्कूल से सिर्फ 15 किलोमीटर के दायरे में हो। अब जब शिक्षकों की नियुक्ति को एक माह का समय गुजर चुका है तो ऐसे में उनके वेतन जारी करने से पहले शिक्षा विभाग ने एक और आदेश जारी कर दिया है, जिसके अनुसार सभी शिक्षकों को इस बात का लिखित में शपथ पत्र देना होगा कि उनका घर स्कूल से 15 किलोमीटर के दायरे में है। शपथ पत्र देने के बाद इन शिक्षकों का वेतन जारी किया जाएगा। शिक्षा विभाग के अनुसार लगातार निरीक्षणों के माध्यम से ये देखा गया है कि कुछ शिक्षक के विलंब से विद्यालय आने एवं विद्यालय की अवधि के पूर्व ही विद्यालय छोड़ देने की प्रवृत्ति का मुख्य कारण उनका विद्यालय से अधिक दूरी पर अवकाशित रहना है। विद्यालय से उनके आवास की दूरी अधिक रहने के कारण समय से विद्यालय पहुंचने में जहां उन्हें परेशानी संभव है, वहीं उनके मन में ये लोग रह, ये डर रहता है कि जल्दी अपने आवास स्थल पर पहुंचने के लिए विद्यालय अवधि के पूर्व ही विद्यालय को छोड़ दिया जाए। ये स्थिति चिंताजनक तो है ही, शैक्षणिक दृष्टिकोण से उचित भी नहीं है। ऐसे में सम्यक व्यवहारोपरांत निर्देशानुसार निर्देशित किया जाता है कि आप अपने जिला अंतर्गत सभी प्राथमिक, मध्य माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में पदस्थापित अध्यापकों, शिक्षकों को ये निर्देश निर्गत करें कि सभी शिक्षक अध्यापक अपनी सुविधा अनुसार अपने विद्यालय के प्राप्त मुख्यालय अथवा विद्यालय के 15 किलोमीटर की परिधि में ही आवासन की व्यवस्था रखें, ताकि ये सभी समय विद्यालय या और उन्हें किसी प्रकार की सुविधा भी नहीं हो, परंतु बिहार आवास भत्ता नियमावली के प्रावधान यथावत लागू होंगे। बता दें कि ये, ये भी सुनिश्चित करें कि इन सभी शिक्षकों से दिनांक 31/1/2024 यानी 31 जनवरी 2024 तक शपथ पत्र के माध्यम से ये सूचना प्राप्त कर ले कि उन अध्यापकों शिक्षकों द्वारा अपने विद्यालय के प्रखंड मुख्यालय अथवा 15 किलोमीटर की परिधि में अपने आवासन की व्यवस्था कर ली गई है। ये शपथ पत्र माह फरवरी 2024 के वेतन भुगतान के पूर्व प्राप्त कर लेना अनिवार्य होगा। ये शपथ पत्र देने के पश्चात ही फरवरी 2024 माह का वेतन देय होगा। उपरोक्त निर्देश नवनियुक्त विद्यालय अध्यापक तथा पूर्व से कार्यरत नियोजित शिक्षकों पर समान रूप से लागू होता है। तो देखिए, बीते दिनों शिक्षा विभाग द्वारा दो दो नए फरमान जारी कर दिए जाते हैं। पहले फरमान में ये कहा जाता है कि तमाम जितने भी शिक्षक हैं यानी bpsc पास शिक्षक अब, अब ब्लड डोनेट करेंगे, उनके स्कूलों में ब्लड डोनेशन कैंप जो है वो ऑर्गेनाइज किया जाएगा। और फिर शाम देर शाम होते होते एक और लेटर, एक और पत्र जारी कर दिया जाता है और इस निर्देश के अनुसार ये कहा जाता है कि तमाम जितने भी शिक्षक हैं वो अपने स्कूलों में देरी से पहुंच रहे हैं और उसका कारण ये बताते हैं कि उनका घर स्कूल से दूर है। इस दूरी के वजह से शिक्षक समय पर ना ही स्कूल पहुंच जाते हैं और ना ही समय पूरी होने के पहले ही वो स्कूल से बाहर निकल जाते हैं। अब ऐसे में जनवरी 31 जनवरी के पहले उन्हें एक शपथ पत्र जारी करना होगा और शिक्षा विभाग को देना होगा ताकि वो ये सुनिश्चित करे कि स्कूल से 15 किलोमीटर के भीतर ही वो अपने आवास की व्यवस्था करें। अब इस नए पत्र के बाद शिक्षा विभाग में और तमाम जितने भी शिक्षकों शिक्षक हैं उनके भीतर क्या हड़कंप सा मचा हुआ है। इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.